Okay, cube root of 780, तो ध्यान दीजिएगा हमने यहाँ पर लिख लिया है cube root of 780 equal to cube root of 780। इसको हम ब्रेक कर लेंगे, 10 मल्टीप्लाइड बाई 78, तो यहाँ से आपको दिख रहा होगा cube root of ten x, है ना, एक्स यदि माने 78 को, तो अब जो है टेबल देख करके हम बहुत आसानी से फाइंड कर लेंगे। आप देख रहे होंगे यहाँ पे 78 है, 78 के जस्ट सामने देखिए इसके रो में और cube root of ten x के नीचे देखिए, ये आपका 9.205 जो दिख रहा है, this is your cube root of 780। So 9.205 is your answer, 9.205, ठीक है। Next, okay, cube root of 7800, okay, तो हमने यहाँ पर लिख लिया और यहाँ पर Cube रूट लिख लेते हैं। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं ब्रेक करके 100 मल्टीप्लाइड बाई 78, तो ये हो जाएगा 100 x, cube root of 100 x. तो टेबल दे करके बहुत आसानी से फाइंड कर सकते हैं आप। देखिए से एक्स बराबर यदि 78 लेते हैं तो इसके जस्ट रो में cube root of 100 x जहाँ पर लिखा हुआ है, इसके जस्ट नीचे वाला जो नंबर होगा that will be your answer, means 19.8, तो इसका आंसर हो जाएगा 19.8। Next, okay, question number 8, 1346। सबसे पहले हम इसका करेंगे क्या, factorisation. 673 is a prime number, means हम इसको लिख सकते हैं cube root of 2 multiplied by 673। यदि हम इसको ब्रेक करेंगे तो मिलेगा हमें cube root of 2 multiplied by cube root of 673। Problem यहाँ पर यह है, Cube रूट ऑफ 2 तो फाइंड कर लेंगे टेबल से, लेकिन cube root of 673 कैसे फाइंड करेंगे, ठीक है। इस, इसका तो मतलब टेबल में अभी है नहीं, केवल 100 तक ही हम लोग, अ, लिखे हुए हैं। तो करेंगे क्या इसका कि 673 का हम फाइंड कर सकते हैं, लेकिन उसमें एक लॉजिक लगाना होगा। तो हम देखिए, आप देख रहे हैं सिंस हम जानते हैं कि 673 जो है ग्रेटर होता है 670 से, बट लेस होता है 680 से, राइट। 673 ये जो नंबर है इसका हम निकाल रहे हैं Cube रूट। तो समझिए कैसे निकालते हैं। यहाँ पर 673 जो है इन दोनों के बीच में लाई करता है, ठीक है। इसका मतलब it implies यदि हम Cube रूट लगा देंगे सब में तब भी ये इक्वेशन सही होगा, इन इक्वेशन एक्चुअली है ये। तो यहाँ पर कर देंगे Cube रूट ऑफ दिस, मतलब कि यदि 673, 670 और 680 के बीच में है तो cube root ऑफ 673 ये भी बीच में होगा इन दोनों के Cube रूट में, ठीक है।
लेकिन इनकी वैल्यू तो फाइंड कर सकते हैं बिल्कुल, है कि नहीं। इट इम्प्लाइज इसकी वैल्यू क्या होगी, सिक्स सेवन जीरो। तो हम आ जाते हैं यहाँ पर सिक्स सेवन जीरो वाले में। देखिए सिक्स सेवन यहाँ पर है और सिक्स सेवन का जीरो मतलब कि ये है ना eight point seven five zero, eight point six hundred seventy three is less than cube root of six hundred eighty. तो cube root of six hundred eighty यदि आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए सिक्स हंड्रेड एटी मीन्स सिक्सटी एट के टेंथ वाले कॉलम में, cube root of ten x के कॉलम में आपको मिलेगा eight point seven nine four, eight point seven nine four, right. यहाँ से देखिए क्या करना क्या है, यदि ये Cube रूट की वैल्यू इन दोनों के बीच में है तो कैसे आप फाइंड करोगे कि इसकी एग्जैक्ट वैल्यू क्या होगी। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे यूनिटरी मेथड। यूनिटरी मेथड कैसे काम करता है, ये काम करता है प्रोपोर्शनैलिटी पे। जैसे कि आप समझ जाने होंगे, आप पढ़े होंगे बिल्कुल कि यदि ट्वेंटी रुपीज़ में वन के जी, मान लीजिए ट्वेंटी रुपीज़ में वन के जी पोटैटो मिलता है, ठीक है, तो यदि आपको फाइंड करना है कि, अ, फाइव रुपीज़ में कितना मिलेगा तो कैसे फाइंड करते हैं आप। देखिए ट्वेंटी रुपीज़ में यदि वन के जी मिल रहा है तो इसका मतलब कि ट्वेंटी रुपीज़ में ही मिलेगा वन थाउजेंड ग्राम ऑफ क्या पोटैटो। हम यदि निकालना चाहते हैं फाइव रुपीज़ में तो हमें पहले निकालना पड़ेगा वन रुपीज़ में। तो वन रुपीज़ में निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफ डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी से। इधर डिवाइड करेंगे ट्वेंटी से तो वन रुपीज़ आ जाएगा, और इधर यदि ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा zero zero two five zero ten fifty, means fifty gram मिलेगा वन रुपीज़ में। तो फाइव रुपीज़ में दोनों तरफ फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, यदि इधर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव रुपीज़ आएगा, इधर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फाइव twenty five, means two hundred fifty gram. आपको फाइव रुपीज़ में two hundred fifty gram of potato मिलेगा। तो यही है यूनिटरी मेथड। तो यहाँ भी हम यूनिटरी मेथड का यूज़ करके फाइंड कर सकते हैं सिक्स हंड्रेड सेवेंटी थ्री का Cube रूट क्या होगा, लेकिन कैसे है कि नहीं। यहाँ पर तो एक रिलेशन दिया हुआ है कि ट्वेंटी रुपीज़ में वन के जी, तो यहाँ भी कुछ मिलना चाहिए ना, कि यहाँ पे कुछ होना चाहिए समथिंग में समथिंग। तो कैसे फाइंड करेंगे, देखिए यहाँ पर ऐसे फाइंड करेंगे। सिक्स हंड्रेड सेवेंटी है और सिक्स हंड्रेड एटी है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, इन दोनों के बीच में डिफरेंस है टेन का, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी और सिक्स हंड्रेड एटी में। तो जो इनमें डिफरेंस है, जो नंबर्स हैं सिक्स, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी और सिक्स हंड्रेड एट्टी में जो डिफरेंस है, ये प्रोपोर्शनल होगा इनके रिस्पेक्टिव Cube रूट के डिफरेंस के, ठीक है। मतलब कहने का ये है, हियर हम लिख सकते हैं the difference of the difference between 670 and 680, the difference between 670 and 680 produces proportional difference, proportional difference between their cube roots. इसका मतलब ये हुआ, इट मींस इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, टेन है। It means the difference of ten, ten between numbers 670 and 680 प्रोड्यूसेस प्रोड्यूसेस कितना कितना डिफरेंस पैदा कर रहा है ये? देखिए 8.750 और 8.794 के बीच में डिफरेंस निकालेंगे। Produces produces difference of difference of करेंगे हम लोग, देखिए 8.794 में डिफरेंस कर देंगे 8.750। तो, तो कहने का मतलब है कि जो 10 का डिफरेंस है वो इन दोनों के बीच में वो प्रोड्यूस कर रहा है, इनके Cube Roots के बीच में जो डिफरेंस हो रहा है उतना प्रोड्यूस कर रहा है, मतलब 10। तो 10 is proportional to the difference, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कुछ और डिफरेंस होता तो वो प्रोपोर्शनल होता जो भी यहाँ पे होता, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिखाना है कि यहाँ पर पहले पहले क्या डिफरेंस है। तो यहाँ पर डिफरेंस क्या निकलेगा, यहाँ पर डिफरेंस हो जाएगा 0.044, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर हमें मिल गया सो, मतलब जो भी मैंने यहाँ पर लिखा है आपको समझाने के लिए लिखा है, तो ये आप नहीं लिखेंगे तभी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको समझना है कि एक्चुअली यहाँ पे हो क्या रहा है। तो एक्चुअली हो रहा है ये चीज़ कि डिफरेंस ऑफ 10, जो 10 का डिफरेंस है वो प्रोड्यूस कर रहा है 0.044 इतने का क्या Cube Roots में डिफरेंस, मतलब यदि नंबर्स में डिफरेंस 10 है तो यही 10 डिफरेंस जो है प्रोड्यूस कर रहा है उनके Cube Roots में डिफरेंस 0.044। क्लियर? तो यदि 10 डिफरेंस 0.044 प्रोड्यूस कर रहा है तो 1 डिफरेंस कितना प्रोड्यूस करेगा ये फाइंड कर लेंगे हम लोग। तो 1 डिफरेंस फाइंड करे, 1 डिफरेंस जो प्रोड्यूस करेगा वो करेगा 0.044 होल अपान 10। अच्छा ठीक है, तो यदि 1 डिफरेंस निकल गया तो हम निकालना कितना चाहते हैं, कितना डिफरेंस हम निकालना चाहते हैं एक्चुअली। तो देखिए हम निकालना चाहते हैं इतना जो यहाँ पर लिखा हुआ है 73, 673, मतलब 3 का डिफरेंस यदि निकाल लेंगे हम तो 670 में ऐड कर देंगे जो 3 का डिफरेंस होगा तो आ जाएगा 673 का। तो यहाँ पर निकालेंगे 3 का डिफरेंस, it implies यहाँ पर एक का डिफरेंस इतना है तो 3 का कितना होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर नहीं था एक रुपीज़ में यदि 50 ग्राम मिलता है तो 5 रुपीज़ कितना मिलेगा, मल्टीप्लाई कर दिया था हमने दोनों तरफ, यहाँ भी मल्टीप्लाई कर देंगे तो 3 का डिफरेंस यदि रहेगा नंबर्स के बीच में तो जो वैल्यू आएगी Cube Roots, Cube रूट के डिफरेंस में वो आएगा 0.4044 अपॉन 10 मल्टीप्लाइड बाई 3। तो यहाँ पर फाइंड कर लेते हैं क्या आएगा, तो 3 से मल्टीप्लाई कर लीजिए, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थर्टीन का थ्री वन और ये जीरो हो जाएगा। मीन्स डेसिमल यदि 3 पॉइंट्स पे बढ़ाएंगे और 4 पॉइंट्स पे, क्योंकि 10 से डिवाइड भी करना है तो 10 से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल और चला जाएगा इधर, मतलब कि 4 डेसिमल प्लेसेस पे चला जाएगा, ठीक है। इसका मतलब कि यहाँ पर लगेगा डिफरेंस हमारा 0.0। यहाँ पर समझ में आ गई बात, मतलब कि 3 का डिफरेंस यदि निकालना होगा तो इतना आएगा। इसका मतलब कि यदि हम Cube रूट में सो Cube root of cube root of six hundred seventy three is equal to cube root of six hundred seventy plus difference difference of three in their cube root. तो देखिए थ्री का जो डिफरेंस है वो इसमें ऐड करना पड़ेगा सिक्स हंड्रेड सेवेंटी में, क्योंकि सिक्स सेवेंटी के आगे ही तो है सेवेंटी थ्री, इसलिए हम ऐड कर रहे हैं इसमें थ्री का डिफरेंस। तो थ्री का डिफरेंस आया है zero point zero one three two, तो इसके वैल्यू में ऐड करेंगे तो इसका वैल्यू क्या है eight point seven five zero है ना, इतना है ना, लिख देंगे एट पॉइंट, ऐड कर दीजिए तो मिलेगा आपको three five one six seven point eight, eight point seven six three. तो इसकी वैल्यू आ गई हमारी eight point seven six three. तो देखिए हमें इसकी वैल्यू पता नहीं था, अब हमें वैल्यू फाइंड हो गया। तो कैसे फाइंड किया हमने, डिफरेंस की वजह से। तो ये टेन का डिफरेंस बन रहा था किसके बीच में, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी और सिक्स हंड्रेड एट्टी के बीच में बन रहा था। तो ये टेन डिफरेंस बन रहा था, तो इस कारण से इनके Cube Roots में जो डिफरेंस बन रहा था वो बन रहा था zero point zero four four, और इनके बीच में डिफरेंस है जो टेन है वो प्रोपोर्शनल होता है इनके Cube Roots का डिफरेंस जो आता है उसके। इसलिए क्या किया मैंने कि यहाँ पर यूनिटरी मेथड का यूज कर लिया और टेन का डिफरेंस यदि इतना पैदा कर रहा है zero point zero four four cube roots में, तो वन का डिफरेंस यदि नंबर में लेंगे तो कितना पैदा करेगा, तो इतना डिवाइड कर देंगे टेन से। फिर थ्री का डिफरेंस कितना पैदा करेगा, क्यों थ्री निकाल रहे हैं, क्योंकि हमें निकालना है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी थ्री का क्यूब रूट यहाँ पर, इसलिए थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों तरफ, तो इतना आ गया value zero point zero one three two, और यही वैल्यू हम ऐड कर देंगे cube root of six hundred seventy में, डिफरेंस ऑफ थ्री, ठीक है। तो जब थ्री का डिफरेंस जो आया था वो आया है zero point zero one three, है ना, केवल थ्री डेसिमल प्लेसेस तक ऐड कर देंगे, इतना आ गया। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, means is equal to cube root of two क्या है, चेक कर लेते हैं। Cube रूट ऑफ टू, देखिए यहाँ पर one point two six zero, one point two six zero, तो यहाँ पुट कर लेंगे cube root of two multiplied by cube root of six hundred seventy three is equal to, यहाँ पर क्या वैल्यू आई थी one point two six zero, तो मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा हमारा eleven point zero four one. Actually zero point one three eight आ रहा है, लेकिन हमें इसे राउंडिंग अप करना है केवल थ्री डेसिमल प्लेसेस तक, तो हमारा जो अप्रोक्सीमेट जो आंसर आएगा वो आ जाएगा eleven point zero four one. This is your answer for this question. तो ये क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल है, लेकिन बस आपको क्या करना है ना, यहाँ पर डिफरेंस निकाल करके तुरंत बस इसमें ऐड करना है, फिर हमें आ जाएगा। यदि मान लीजिए आपको निकालना होता cube root of six hundred seventy four, मतलब सेवेंटी थ्री नहीं बल्कि सेवेंटी फोर का निकालना होता, तो क्या करते आप, यहाँ पे केवल फोर का निकालते आप, फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ता है यहाँ पर। उसी तरीके से cube root of six hundred seventy five निकालना होता तो फाइव वाले से यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पर, और जो वैल्यू आती उसको ऐड कर देते सिक्स हंड्रेड सेवेंटी वाले क्यूब रूट में, तो आपका जो आता उसको मल्टीप्लाई करके साथ में करते हैं, ठीक है।